नमस्कार मैं हूँ अजय चोपड़ा और मेरे YouTube चानल पर आप सब का बहुत बहुत स्वागत है वेल आज एक ऐसी special recipe लेकर आऊँ जो किसी भी त्योहर में fit हो सकती है किसी भी celebration में fit हो सकती है और आती है सीधा पुषकर से भीया राजस्थान में मालपुवा और रबड़ी बहुत खाई जाती है in fact वहाँ से निकल कर इंडिया में बहुत famous होगी तो आप के लिए बनाएंगे बढ़िया लच्छेदार रबड़ी साथ में उसी रबड़ी से बनाएंगे मालपुए तो चलिए शुरू करते हैं पढ़िया रबड़ी मालपुए की रेसिपी सबसे पहले एक लीटर दूद को हम उबलने के लिए चड़ा देते हैं उसे हमें reduce करना है almost 60% यानि कि एक लीटर दूद जब 400 ml बच जाएगा तो हमारी रबड़ी बन जाएगा चलिए अब एक फ्लैट बड़े पैन में एक लीटर दूद को चड़ा दिया जाएगा अब मैं जानता हूँ कि इंडिया में तो गाय भैस का दूद ऐसे locally मिलना कोई problem वाली बात नहीं है लेकिन जो लोग जो viewers हमारे बाहर के देशों से देख रहे हैं उनको सिर्फ tetra pack दूद मिलता है और full fat दूद नहीं मिलता कई बारी तो आप tetra pack दूद को जब उबालने चड़ाएंगे जब वो 50% हो जाएगा ना तो उसमें bread slices को हम crush करके डालेंगे जी आप bread crumb हमें binding में भी इस्तिवाल करता है और रबड़ी के binding में भी बहुत पढ़िया टेस्ट भी आता है डूद ब्रेड चीनी कभी खाई है बच्वन में मैं बहुत था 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 वही वाला है पंडा सेम अब एक लीटर दूद को 400 ग्राम बनाने के लिए समय लगेगा हलकी आँच पेशे लगातार हिलाना पड़ेगा क्योंकि दूद ऐसी चीज़े इसको आप छोड़के भाग नहीं सकते तो आप बाकी कुछ काम करते रहिए साथ में दूद जो है वो गाड़ा होता रहेगा अब यह जो 400 ग्राम जब बन जाएगा ना तब आएगा ब्रेड वाली बार अब यह से अच्छे से बॉल होने देते हैं और रिड्यूस होने देते हैं अब आप देख रहे हैं कि दूद जो है बढ़िया से रिड्यूस हो रहा है और यहां पर यह जो रबडी निकल रही है लच्छेदार यह हो रही है एकदम मज़ेदार अब आपको अगर इसे और बढ़िया थिक करना है तो आपके लिए एक बहुत बढ़िया और सिंपल हैक इतने से दूद में दो ब्रेड स्लाइस साइड काटके चूरा करके डाल दो फिर देखो रबडी यूँ मन जाए अब दो फ्रेश ब्रेड के स्लाइस इनकी साइड को निकालना होगा क्योंकि साइड एक तो कलर खराब करेंगे और घुलेंगे नहीं पूरी तरीके से और इन्हें अब छोटे-छोटे टुकडो में इस तरीके से या तो तोड लिया जाए या फिर एक बार मिक्सी में घुमा लिया जाए तो एकदम पाउडर हो जाएगा इजी हो जाएगा अब ये मिक्सी में इसको बस थोड़ा सा चूरा कर लिया है ब्रेड को और ये जो है इस स्टेज पर दूद में डाल देंगे ये रबडी को बढ़िया थिक कर देगा वैसे जरूरी नहीं है ये डालना अगर आपके पास वो टेट्रा पैक वाला दूद आता है तब ही अदर्वाइस दूद में मलाई एतनी बढ़िया होगी कि रबडी ऐसे ही मलाई दर बनेगी मतलब टेट्रा पैक वाले दूद की मलाई दर रबडी आपके सामने है थोड़ी सी ब्रेड डालिए वस है ना अगर भेंस का दूद है तो वो डालने की जरूरत नहीं है एक लीटर दूद को 400 गराम बनाने के बाद इसमें डाली हमने दो ब्रेड और ये रबडी हो गई एकदम लच्छेदार मिलकुल बढ़िया दानेदार रबडी बन गई अब डिश का ना में रबडी मालपुवा रबडी साथ में तो खाई जाएगी लेकिन मालपुवा भी रबडी से ही बनाए जाएगा जी हाँ यही है पुश्कर के मालपुए की खासियत उसमें जाती है रबडी साथ में जाता है हलकी सी सूजी और साथ में मैदा इन तीनों जो घोलना है बराबर से बढ़िया फ्राइग करना है घी में करो फ्राइग तो बहुत बढ़िया नहीं तो तेल में भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अब आधी रबडी को निकालके बोल में डाल देते हैं अब इसका माबदान बिल्कुल सिंपल है दो कटोरी रबडी में एक कटोरी मैदा और साथ में एक चम्मच सूजी घोल दो अच्छी तरह से बढ़िया बैटर तयार दो कटोरी रबडी में एक कटोरी मैदा और एक चम्मच सूजी अब इन सारी चीजों को अच्छे से घोलना ह जब तक ये मैदा एकदम बढ़िया से मिक्स ना हो जाए तीन चार चम्मच दूद इसमें डालेंगे ताकि ये एक बैटर के फॉर्म में आ जाए अब ये बैटर जो है ये बढ़िया इस तरीके से फ्लोवी होना चाहिए और इसमें खुश्बू के लिए आप चाहें तो केवड़ा डाल सकते हैं अभी जो बाकी बच्ची वी रबडी है ना इसे लच्छेदार रबडी मतलब खाने वाली रबडी बना जते हैं क्योंकि मालपुआ के साथ खाई जाएगी ना तो अब ये रबडी में हम डालेंगे थोड़ी सी चीनी और साथ में थोड़ा सा केसर ये भी करीबन एक कटोरी रबडी बची है इसमें तीन चम्मच चीनी थोड़ा सा केसर हलका सा केवड़े का जल और ये सारी चीज़े डालके अब इसे एक उबाला दे दिया जाए ताकि सैफरन अच्छे से घुल जाए, चीनी, मेल्ट हो जाए और ये रबडी तयार हो जाए अब एक तरफ मालकोय का बैटर तयार, दूसरी तरफ रबडी तयार एक तीसरी चीज बाकी है जो है मालकोय की चाशनी और वो भी तयार कर लेते हैं, बहुत सिंपल है, कई बार मैं आपको दिखा चुका हूँ बट चाशनी एक ऐसी चीजे जहां पर गरबडी हो जाती है तो हमें चाशनी बहुत थिन नहीं बनानी, बहुत थिक नहीं बनानी अब एक तार दो तार में हम नहीं घुसेंगे, मैं आपको consistency चम्मच में दिखाऊंगा तो यहाँ पर एक कटोरी चीनी है और जितनी चीनी उससे आधा पानी डालना है अब एक कटोरी चीनी को एक पैन में डालना है और उसमें डालेंगे उसका आधा पानी अगर गाड़ी चाशनी बनानी है तो यह अनुमान ध्यान रखी है साथ में डालूगा मैं थोड़ा सा सैफरन और दो से तीन छोटी इलाइची इलाइची को हलका सा खोल लेंगे ताकि इसका जो सारा खुश्बू और फ्लेवर है वो चाशनी के अंदर आ जाए अब रबडी को ना हलकी आज़ पर थोड़ा सा पकने दो हलकी और गाड़ी हो जाएगी मजा जाएगा यहाँ पर केसर ने अपना बढ़िया कदर छोड़ दिया है और यह चाशनी में चीनी घुल चुकी है दो-तीन मिनट चाशनी को और पकाएंगे, हल्की सी गाड़ी हो जाएगी यहाँ पर मेरे पास एक पतली कडाई है वैसे अगर आप पास पतली कडाई ना हो तो आप ऐसे पैन में भी मालपुआ बना सकते हैं No problem क्योंकि हमें बेसिकली बहुत जादा तेल नहीं डालना और फ्लैट सर्फेस चाहिए तो इसलिए अगर आप पास पतली कडाई है बहुत बढ़ी है नहीं है तो पैन चलेगा अभी जो चाष्णी है ना इसकी consistency पहली बात तो आप ऐसे देखें कि चम्मत से जब आप गिराएंगे तो एक सीधी लाइन गिरनी चीए फिर जब यह droplets गिर रही है तो यह चिपकी चिपकी नहीं है तो इसका मतलब यह है कि चाष्णी यह अभी उतनी तयार नहीं हुई है पीछे के spoon को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इसको पूरी तरह से stick नहीं कर रही है जैसे ही आपकी चाष्णी पीछे stick करने लग जाए मतलब चाष्णी तयार है अब आप इसको दो तार की चाष्णी चेक करने के लिए हाथ थोड़े से मजबूत होने चाइए अब इस टाइप से करते हैं तो दो तारे निकलती है अगर वो नहीं है तो आप इस टाइप से चेक कर सकते हैं मालपुए को हलकी आच पे घी में फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छे बनेंगे आप देख रहे हैं कि यह जो दिख रहा है ना फ्लफी फ्लफी यह बता रहा है कि मालपुए जो है बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एक दम फ्लफी बनने वाले मालपुए बनने वाले अब यह किसी शादी के बैंकुट से कम नहीं लग रहा बिलकुल वही राजिस्थानी मालपुए बनाए साथ में रबडी बनिये इसका टेक्स्चर देखिए बाहर से एक दम बढ़िया क्रिस्पी बनाए और अंदर से एक दम यह देखिए मुलायम बिलकुल हाथ में ही गल जा रहा है और यही होता है अच्छा मालपुए इसको आप इस तरह से रबडी में डुबाई यह और खाई यह और फिर आएगा आपको मजा कि अगया मजाक ना कर रहा एक दम पुषकर वाले बने हैं बढ़िया रबडी वाले मालपुए साथ में रबडी भी अब इंतजार बिलकुल मत करो जल्दी से जाओ बनाओ लाइक कर लो वीडियो को क्य कि है बहुत तगडी और साथ में सब्सक्राइब जरू कर लेना बहुत टेस्टी बनाओ जाइए बनाइए और फिर हमें कमेंट सेक्शन माईए कि आपका मालपुए बिलकुल वैसे ही बना जैसे हमने बनाए कि नहीं अगर नहीं बना तो कोई बात नहीं हम सारे जवाब दे इस उनको बनाने का तड़ी का फूरी तरीके से डीकोट किया है असानी से इस बुक को अपने सामने रखिए और खाना बनाना चलो कर दीजे एमजान और फ्लिपकार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में